पिछले एपिसोड के एंड में देखा था, हर कोई हर किसी को धोखा दे रहा है। धोखा देने की इस लिस्ट के अंदर सबसे ऊपर है सुनियान, जिसे काम मिला था एक्स को लेके आने का, लेकिन वो खुद ही उन एक्स को खाने लगता है। आखिरी में केवल एक एक बचता है, जिसे लेकर उस गुफा से बाहर निकलता है, जिसके बाद में ये ड्रैगन उसके पीछे पड़ जाती है। इसी टाइम पता पड़ता है लिन फैंग और यू फैंग भी सबको धोखा दे रहे हैं। इन्होंने सुनियान के ऊपर एक जैसे पाउडर छिड़का है, जिससे ये ड्रैगन और ज़्यादा गुस्सा हो गई है। इसी का फ़ायदा उठाकर लिन फैंग सुनियान से उसका एक लेने की कोशिश करता है, लेकिन तभी सुनियान अलग चाल चलता है। वो लिन फैंग की तरफ़ टूटा हुआ एक फेंकता है, जिससे ड्रैगन और भी गुस्सा हो जाती है और वो सीधे लिन फैंग के पीछे बढ़ जाती है। इसके एक ही मिनट बाद में एक तीसरा इंपैक्ट होता है। सुनियान को पता पड़ता है यू फैंग के सर में किसी ने अपनी तलवार घुसा दी है और लिन चुआन को बहुत बुरी तरह से घायल करने के बाद में Murong को पकड़ के ले गया है। लिन चुआन से पूरी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद में सुनियान को पता पड़ता है उसने Murong को भी पकड़ लिया है और इस सब के पीछे उस तीसरे हंटर का हाथ है जो कि वहाँ से बच के निकल गया था। इससे सुनन को बहुत गुस्सा होता है। वो तुरंत ही उस एग को लिन चुआन के पास छोड़कर तेज़ी से Murong को बचाने के लिए भागने लगता है। और अब यहाँ से इस एपिसोड की स्टार्टिंग होती है। यहाँ से हम इस बीस फॉरेस्ट के एंट्रेंस सीन देखते हैं, जहाँ पर ये बंदा जिसका नाम मैं भूल चुका हूँ, इसलिए हम इसे बिग गाय बुलाएँगे, अपनी एक बहुत बड़ी एक्स के साथ में सुनन के आने का इंतज़ार कर रहा है। इसके साथ Murong भी है जिसके दोनों हाथ बंधे हुए हैं। Murong इससे कहने लगती है, मुझे यहाँ जाने दो और खुद भी यहाँ से चले जाओ, यहाँ पर रुकने का कोई फ़ायदा नहीं है। सुनैन यहाँ पर किसी वाले में नहीं आने वाला है, मुझे पता है तुम उसे का इंतज़ार कर रहे हो, उससे बदला लेना चाहते हो, लेकिन वो यहाँ पर नहीं आएगा। बिग गाय कहता है कि तुम बेवकूफ़ हो, क्या तुमने कभी उसे आँखों में नहीं देखा? वो तुम्हारी बहुत ज़्यादा केयर करता है, तुमने देखा नहीं उसने कितनी तेज रफ्तार में आते हुए तीर को अपने हाथों से रोक दिया था, क्योंकि वो तुम्हें बचाना चाहता था। मुझे यकीन है उसे जैसे पता चलेगा कि मैंने तुम्हें किडनैप कर लिया है तो बहुत बुरी तरह पागल हो जाएगा और पूरी रफ्तार में इधर आने लगेगा। एक हंटर से ये सुनने के बाद में Murong को भी एहसास होने लगता है कि सुनैन काफ़ी अच्छा है और उसे केयर करता है। तभी बिग गाय Murong के पास में आता है और उसे कहने लगता है, कितना अच्छा होगा जब वो तुम्हें बचाने के लिए यहाँ पर आएगा और मैं उसका उतरा हुआ चेहरा देखूँगा, क्योंकि उसके यहाँ पर आने से पहले ही तुम्हारी इनोसेंस पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी होगी। ये कहते बिग गाय Murong को कस पकड़ लेता है और फिर यह कहता है, वैसे तो मुझे इस सब के अंदर कुछ का इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन मेरे एक साथी को इसमें बहुत इंटरेस्ट था जिसे तुम्हारे दोस्त ने मार दिया। ये सब करके मैं उसका बदला ले लूँगा। ये कहते बिग गाय Murong को किसके नहीं कोशिश करने लगता है। Murong जल्दी से अपना चेहरा दूर उठाने लगती है और कोशिश करने लगती है ये किस तरीके से बिग गाय उससे दूर हट जाए। तभी सुनैन इस जगह पहुँच जाता है। बिग गाय को उसके आने की हट हो जाती है। वो कहने लगता है, आखिरकार तुम यहाँ पर आए गए, मैंने जितना सोचा था उसे थोड़ा जल्दी आए हो, तुम्हें पता तो चल ही चुका होगा ये लड़की यहीं पर है। ये कहते बिग गाय जब पीछे की तरफ़ देखता है उसे सुनैन दिखाई देता है जो कि पागलों की तरह उसकी तरफ़ आ रहा है। वो सीधे इस बंदे पर अटैक कर देता है जिसे बिग गाय अपने एक्सपीरियंस से ब्लॉक करता है और फिर लगातार ये फाइट आगे बढ़ने लगती है। दोनों के दोनों एक दूसरे पर अटैक करता है और दूसरे के अटैक को ब्लॉक करते जाते हैं और इसी तरीके से इस पूरे जंगल के अंदर एक दूसरे से भागना शुरू कर देता है। यहाँ पर सुनने के साथ में एक दिक्कत है, उसका स्टेमिना बहुत ज़्यादा कम है। कुछ सेकंड तक फाइट करने के बाद में वो बहुत भी थक जाता है और हाफने लगता है। बिग गाय कहता है, क्या तुम बस इतना कर सकते हो? अभी तक तुमने जितनी भी स्किल्स दिखाई वो काफी शानदार थी, लेकिन मुझे हराने के लिए इतना काफी नहीं है। इतनी सी फाइट के अंदर तुम इतनी बुरी तरह थक गए, तब तो तुम मेरे सामने ज़्यादा तक नहीं टिक पाओगे। ये कहते हुए बिग गाय अपने खतरनाक अटैक को तैयार करने लगता है जिसे Murong पहचान जाती है। वो चिल्ला कहती है, सुनैन जल्दी यहाँ से भागो, तुम इसका सामना नहीं कर सकते।
बिग कहता है, नहीं, अब यहाँ से भाग नहीं सकता है, यहाँ पर आ तो गया है, अब यहाँ से मेरे साथियों के पास में जाएगा। सुनैन कहता है, तुम्हारे और तुम्हारे साथियों के बीच में एक चीज बहुत ज़्यादा सिमिलर है, तुम तीनों ही कुछ भी करने से पहले बहुत ज्यादा बोलते हो, यही कारण है तुम्हारे साथी इतनी आसानी से मारे गए। बिग गाय कहता है, बिल्कुल चुप हो जाओ, मैं तुम्हें खत्म करने वाला हूँ। जबकि तो बिग गाय सुनन के ऊपर एक जोर अटैक करता है। सुनन जल्दी से अपनी तलवार को बिग गाय की तरफ मारता है, जिसे बिग गाय अपने एक्स की मदद से आसानी से ब्लॉक कर लेता है। इसी टाइम पर सुनन का दूसरा अटैक करता है। वो जल्दी से बिग गाय के पास में आकर अपने हाथ से इसके पेट पर एक बहुत जोर से मुक्का मार देता है। इस मुक्के के अंदर बहुत ज्यादा जान होती है। इस बिग गाय के मुंह से बहुत जोर से खून बहने लगता है और उछल के बहुत दूर से गिर जाता है। इसके हाथ में से इसकी एक्स छूट जाती है, जिसे सुनन पकड़ लेता है। तभी बिग गाय जल्दी से खुद को संभालता है और कहने लगता है, ये कैसे हो सकता है, तुम इस स्किल का कैसे यूज कर सकते हो, ये स्किल तुम्हारे पास में है, यानी इसका मतलब तुम एक मार्शल आर्ट प्रैक्टिशनर हो। यहाँ पे सुनन को भी ठीक से नहीं पता मार्शल आर्ट प्रैक्टिशनर क्या होता है। वो बस सीधे हाँ में हिला देता है। वो कहने लगता है, बहुत अच्छे, आखिरकार तुम मुझे पहचाने गए। मैं अब तक सबके सामने अखबार को छुपा के रखा था, तुम इतनी बुरी तरह से मुझे देख रहे हो, इतने चौंके हुए हो, इससे पता चलता है और इन पावर को छुपाने में मैं पूरी तरह कामयाब रहा। अब मैं तुम्हें एक मौका देना चाहता हूँ, तुम बहुत बुरी तरह थके हुए हो, मैं तुम्हें टॉर्चर करना नहीं चाहता, इसलिए तुम्हारे लिए अच्छा होगा तुम्हें यहाँ पर जिसने भेजा है उसके बारे में मुझे बता दो, इसके बदले में मैं तुम्हें आसानी से मार दूंगा। बिग गाय कहता है, सपने देखो, मैं एक प्रोफेशनल हंटर हूँ, अपने काम के साथ मैं गद्दारी नहीं करूंगा। ये कहते हुए बिग गाय सुनन के ऊपर अपना आखिरी मुक्का मारने की कोशिश करता है, जिसे सुनैन बड़ी जल्दी से ब्लॉक कर लेता है। बिग गाय एक मुक्का मारता है, जिसे भी सुनैन ब्लॉक करता है। इसके साथ ही सुननी cultivation एनर्जी बिग गाय की बॉडी के अंदर जाने लगती है और बिग गाय की पूरे मुंह से खून बहने लगता है। इसके बाद में सुनैन इस बिग गाय के सर पर एक धीरे चपली मारता है, जिसके साथ ही ये फाइट खत्म हो जाती है। बिग गाय जोर से जमीन पर गिर जाता है और मर जाता है। इसके बाद में सुनैन Murong के पास में आता है, जो कि अभी भी काफी चौक चौंकते हुए लगातार उसे देखती जा रही है। सुनैन कहने लगता है, क्या तुम ठीक हो, तुम्हें ज्यादा चोट तो नहीं आई? Murong धीरे से कहती है, हाँ मैं ठीक हूँ। सुनैन कहता है, Murong क्या तुम मेरा एक बहुत इंपॉर्टेंट काम कर सकती हो? तुमने आज मेरी काफी ज्यादा पावर देख ली है, इसके बारे में किसी को बताना मत। मेरी सारी मार्शल आर्ट स्किल एकदम सीक्रेट रहनी चाहिए, तभी मैं सेफ रह सकता हूँ, वरना मेरे ऊपर खतरा काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। Murong कहती है, तुम चिंता मत करो, इस बारे में मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी, लेकिन कम से कम तुम मुझे तो बता दो, तुमने इतने कम टाइम के अंदर इतना शानदार cultivation कैसे किया? तुम्हारा cultivation का लेवल काफी ज्यादा लो है, इसके बावजूद भी इतने खतरनाक स्किल्स का फाइट में यूज कर पाना काफी मुश्किल होता है। अभी जिस हंटर से तुमने फाइट की थी, ये एक फोर स्टारलाइट वॉरियर था, इसे फाइट कर पाना आसान नहीं है, तुम इसे कैसे हरा पाए? सुनन कहता है, इसे हराना मेरे लिए ज्यादा मुश्किल था, लेकिन तब तक के लिए जब तक वो मुझे अपने ताकतवर अपोनेंट समझता था, उसने कुछ टाइम बाद में ही मुझे कमजोर समझना शुरू कर दिया। मेरे cultivation के कम लेवल की वजह से हर कोई ऐसा ही करता है, मुझे कमजोर समझने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से मुझे एक सही मौका मिल जाता है उस पर अटैक करने का। अगर यहाँ पर इस फाइट के अंदर वो अपने फुल पोटेंशियल से फाइट करता तो मैक्सिमम चांसेस थे वो जीत जाता। सुनैन की इस बात को Murong मान जाती है। सुनैन ये कहता है, जब आने से पहले लिन चुआन की बॉडी के ऊपर काफी सारे घाव लगे हुए थे, हमें जल्दी से उसके अंदर पहुंचना होगा, उसकी इंजरीज काफी ज्यादा खतरनाक है। Murong तुरंत ही इस चीज के लिए भी हाँ कह देती है। तभी एक बहुत ही खतरनाक चीज होती है। सुनैन तो लगातार Murong की तरफ देख रहा होता है, लेकिन Murong को कुछ आता हुआ दिखाई देता है। Murong जल्दी से सुनैन को साइड में धक्का दे देती है। इसी के साथ ही एक तलवार सीधे आकर Murong के सीने में घुस जाती है। इससे सुनैन एक सेकंड के लिए तो बहुत भीतर चौंक जाता है। वो समझ में नहीं आता वो क्या करे। फिर जल्दी से Murong को संभालने लगता है। इसी टाइम पर साइड में दिखाई देता है ये अटैक इस बंदे ने किया है। जब सुनैन Murong को संभाल रहा होता है ये जल्दी से इसे दूर हट जाता है। इसी टाइम पर सुनैन वो जोर से रोना शुरू कर देता है। वो कहता है Murong ये क्या हुआ, तुमने ऐसा क्यों किया? ये अटैक मेरे लिए था, इसे तुम्हें मेरे ऊपर ही पड़ देना चाहिए था। Murong कहती है तुमने अब तक दो बार मेरी लाइफ बचाई है, अब मैं तुम्हें इस तरीके से मरने नहीं दे सकती। मेरे अंदर इतनी पावर नहीं है कि मैं तुम्हें मरता देख सकूं। ये कहते हुए Murong के घाव और उसके मुंह से लगातार खून बहने लगता है। इस टाइम पर सुनरी के घाव को और ज्यादा खतरनाक करने के लिए कहीं से किसी के ताली बजाने की आवाज आने लगती है। ये तालियां ओजिंग टियान बजा रहा है, जिसके साथ में एक और बंदा है। ताली बजाते हुए ये सुनने से कहने लगता है क्या बात है, मुझे बिल्कुल नहीं लगा था एक घटिया सा लड़का जो कि एक कचरा है वो इतना कैपेबल होगा कि एक लड़की उसके लिए अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर देगी, और वो भी वो लड़की जो कि अजूर स्काई की तीसरी सबसे सुंदर लड़की है, जिसके आसपास में लड़कों की लाइन लगी रहती है। ये सुनने के साथ ही सुनन का गुस्सा वापस हाइपर होने लगता है। वो चिल्ला कहता है ओयंग टियान ये तुमने क्या किया? ये कहते सुनैन ओयंग टियान तो बनने लगता है। तभी Murong खांसने लगती है, इसलिए सुनैन वहीं पर रुक जाता है और लगातार Murong को जगाए रखने की कोशिश करने लगता है। वो उसे कहता है Murong ये सब मत करो, तुम इस तरह से मर नहीं सकती हो, अभी भी बहुत कुछ है जो कि मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ। तुम जानती हो एक साल पहले भी तुम पर एक अटैक हुआ था, उस टाइम पर मैं था वो जिसे तुम्हें बचाया था, इसी वजह से अभी भी तुम्हारी लाइफ को मैं उन करता हूँ, तुम अब इस तरह से मर नहीं सकती। Murong कहती है अब कुछ नहीं हो सकता, मेरा एंड यहीं पर आ चुका है, मैं इस लाइफ से बहुत ज़्यादा खुश हूँ, मैं इस बात से खुश हूँ कि मरने से पहले एक बार तुमसे मिल पाई, मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ और इसे तुम्हें लौटाना चाहती हूँ। ये कहते हुए Murong अपने पास से उस पेंडेंट को बाहर निकालती है, जिसे देखते ही सुनन के आंसू काफी से बहने लगते हैं। असल में ये पेंडेंट सुनन को उसकी मॉम ने दिया था ताकि सुनन इसे अपनी होने वाली वाइफ को दे सके। जब सुनन ने इस पेंडेंट को Murong के पास में देखा तो यही कारण था कि वो बहुत ज्यादा खुश था। और अब जब Murong बनने वाली है तो ये पेंडेंट वापस से Murong को मिल गया है। तभी एकदम से ओयंग टियान की एक बहुत ही खतरनाक सी सुनाई देती है। वो कहने लगता है क्या शानदार सीन है ये, तुम दोनों को इस तरीके से जुदा होते हुए देखकर मुझे अच्छा नहीं लग रहा, तो कैसा रहेगा मैं तुम्हें भी मार दूं, इसके बाद में तुम हेल में जाकर इस लड़की को ज्वाइन कर सकते हो। सुनैन तुम्हें ज्यादा दुखी होने की जरूरत नहीं है, तुम दोनों ज्यादा लंबे टाइम तक एक दूसरे से अलग नहीं होगे, मुझे यकीन है ये सुनकर तुम्हें काफी अच्छा लग रहा होगा। इस काम के अंदर मैं तुम्हें मदद कर देता हूँ। इस टाइम पर सुनैन कुछ भी नहीं कहता, बस लगातार उसका आंसू बहते रहता है। वो Murong को जमीन पर लेटा देता है। Murong की अब डेथ हो चुकी है। इसके बाद में सुनैन खड़ा होता है और बहुत ही गुस्से में ओयंग टियानलिन की तरफ देखने लगता है और फिर जोर से उस पर टकने के लिए भागने लगता है। यहाँ पर सुनैन बहुत गुस्से में है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ओयंग टियानलैन बिल्कुल भी अकेला नहीं है, उसके साथ में एक बहुत ताकतवर एल्डर है जिसके सामने सुनैन का गुस्सा एकदम बेकार है। सुनैन ओयंग के ऊपर मुक्का मारने की कोशिश तो करता है, लेकिन तभी एल्डर बीच में आ जाता है और खुद ही सुनैन के पेट पर एक बहुत जोर से मुक्का मारकर और फिर तुरंत ही उसके मुंह को पकड़कर उसे जोर से जमीन पर पटक देता है। ओयंग टियन कहने लगता है सुनैन तुम्हें क्या लगा था मैं यहाँ पर ऐसे ही आ जाऊंगा, अब तुम्हें यहाँ पर कोई भी नहीं बचा सकता है, तुम यहीं पे मरने वाले हो। मेरे साथ में मेरे ग्रैंडफादर है जो कि एक फर्स्ट स्टार मास्टर है, तुम्हें खुश होना चाहिए कि तुम इनके हाथों से मरने वाले हो। ये सुनकर सुनैन जो कि जिन्हें पड़ा हुआ है वो लगातार Murong के बारे में सोचने लगता है। वो सोचता है ये क्या हो गया, सब एकदम से खत्म हो गया। मुझे लगा था मेरी लाइफ वापस से स्टेबल हो रही है, लेकिन मैं वापस से उसी जगह पहुंच चुका हूँ जहाँ से मैंने सब शुरू किया था। मैं सच में एक लूजर हूँ जो कि अपनी लाइफ के अंदर कुछ संभाल नहीं सकता। मैंने सोचा था इस मिशन की मदद से अपनी पावर को बहुत ज़्यादा बढ़ाऊंगा, उसके बाद मैं अपनी मॉम को छुड़ाऊंगा और फिर Murong के साथ में अपनी फैमिली को कंप्लीट करूंगा, लेकिन अब कुछ भी नहीं हो सकता है। ये सब की सब मेरी गलती है। ये सब कुछ लगातार सोचते हुए सुनन के नेगेटिव इमोशंस बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाते हैं। उसकी बॉडी के अंदर से अब डार्क एनर्जी निकलने लगती है। इसके बाद में सुनैन केवल एक ही बात कहता है, और यंग टियान तुम मरोगे। इसके साथ ही सुनन की डार्क एनर्जी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि अब उसका चेहरा एक वैम्पायर की तरह दिखाई देता है। इसे देखकर ये एल्डर जिसके दम पर ओयंग टियान इतना उछल रहा था, ये खुद भी बहुत बुरी तरह डर जाता है। और अब यहीं पर इस सीरीज के इस एपिसोड खत्म कर देते हैं। Thank you for watching.